हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का the study Adda पर। इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ इस क्वेश्चन के बारे में जो कि है explain how the human ear works. तो ह्यूमन ईयर किस तरह से काम करते हैं, इसकी पूरी जो फंक्शन है वो कैसे कंप्लीट होती है और इसके क्या पार्ट होते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का और इसको समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ये आपसे ऑरली भी पूछा जा सकता है और अगर ये एग्ज़ाम में आता है तो कम से कम तीन से चार नंबर तो ये क्वेश्चन पूछा ही जाएगा और इसका डायग्राम भी कई बार आपके लिए जो है ड्रॉ करने के लिए आ जाता है। तो यहाँ पर जो है इसका डायग्राम तो मैंने आपको दिखाई दिया है, ये डायग्राम है ईयर का। तो अब ये कैसे फंक्शन करता है ह्यूमन ईयर, तो इसको समझते हैं। तो यहाँ पर डायग्राम में आप देखेंगे तो इसके तीन पार्ट हैं, ठीक है। इसके जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट हैं तो इसको हम थोड़ा इधर ले आते हैं। अब देखिए इसके तीन इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। एक है आउटर ईयर, तो ये वाला जो पार्ट है ये आउटर ईयर कहलाता है, ठीक है। तो ये आउटर ईयर है और इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है वो है मिडल ईयर, तो यहाँ तक का जो पार्ट है ये मिडल ईयर है, ठीक है। और फिर आगे पार्ट है इनर ईयर। तो तीन पार्ट होते हैं, आउटर ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर। अब आउटर ईयर में जो पार्ट होता है, एक होता है ये पिन्ना, जो बाहर का जो हमारा कान का जो बाहर का जो ये हमें दिखाई देता है तो इसको बोलते हैं पिन्ना, ठीक है। ये आउटर पार्ट है, ये एक तरह से बस जो साउंड है उसको डायरेक्ट करता है, उसको डायरेक्शन देता है ना। साउंड को एक क्या करता है, डायरेक्ट करता है किसकी तरफ, ये जो ईयर ट्यूब है इसकी तरफ। तो बीच में ईयर ट्यूब होती है तो इसकी तरफ जो है साउंड को डायरेक्ट करता है। वैसे इनका जो मेन रोल है वो हमारे बैलेंस, बॉडी बैलेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। जो बाहर जो पिन्ना होता है इनका मेन रोल जो है हमारे बॉडी के बैलेंस के लिए होता है, ठीक है। तो अब बात आती है कि यहाँ से जब साउंड को इसने डायरेक्ट कर दिया किसकी तरफ, ईयर ट्यूब की तरफ, तो ये ईयर ट्यूब है जिसे ऑडिटरी कैनाल भी कहते हैं, ठीक है। ऑडिटरी कैनाल भी इसको कहते हैं ईयर ट्यूब को। इसके बाद जब साउंड आती है तो साउंड आती है जिसको आप जो है जनरली कान का पर्दा कहते हैं, ईयर ड्रम। ईयर ड्रम पर साउंड आती है। तो यहाँ पर ईयर ड्रम पर जब कोई साउंड पहुँचती है इस पर्दे पर, तो इसमें वाइब्रेशन होती है। इसमें क्या है, वाइब्रेशन होती है। जब यहाँ पर वाइब्रेशंस होते हैं तो इससे जुड़े हुए तीन स्मॉल बोन्स होते हैं, थ्री स्मॉल बोन्स, जिन्हें हम जो है इन तीनों के, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये तीन स्मॉल बोन्स हैं जो इससे कनेक्ट हैं, ये हैमर, फिर एनविल और फिर स्ट्रेपी या स्ट्रिप। तो ये तीन बोन्स होती हैं जो बाद में यहाँ पर कोकलिया से जुड़ी होती हैं। इसका ये हमारा ये जोड़ता है इसको इनर ईयर से। इनर ईयर में हमारी ऑडिटरी नर्व होती हैं। तो ये साउंड को यहाँ पर जो है इसके अंदर साउंड को इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। जो साउंड यहाँ पर आई उसको इलेक्ट्रिक इम्पल्स में कन्वर्ट करके ऑडिटरी नर्व्स को भेजा जाता है और ऑडिटरी नर्व्स उनको कैरी करती हैं ब्रेन की ओर, ठीक है। तो वो उनको ब्रेन की ओर लेकर जाती हैं जहाँ पर कि जो भी हमने सुना उसको समझा जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है। तो साउंड कहाँ से आई? यहाँ पिन्ना से रिसीव हुई। इसके बाद ये हमारे ईयर ड्रम, ईयर ट्यूब या ऑडिटरी कैनाल से सीधा ईयर ड्रम पर आती है। ईयर ड्रम के वाइब्रेशन के कारण मोशन होता है, वाइब्रेशन होते हैं। हैमर जो कि इससे जुड़ा रहता है, हैमर, हैमर से ये एनविल और एनविल से स्ट्रेपीज के थ्रू ये साउंड जो है यहाँ पर कोकलिया में पहुँचती है और यहाँ पर वो इलेक्ट्रिक इम्पल्स में चेंज हो जाती है। इलेक्ट्रिक इम्पल्स जो है वो नर्वस सिस्टम को जोड़ते हैं और ये ऑडिटरी नर्व के थ्रू हमारे नर्वस सिस्टम से जाते हुए ब्रेन तक पहुँचते हैं। तो ये पूरी फंक्शनिंग होती है। तो अब इसको आप कैसे लिखेंगे ये भी देख लेते हैं, आंसर आपको किस तरह से ये करना है, ठीक है। तो मैं स्क्रीन से हट जाता हूँ और इस तरह से ये आप आंसर लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर ये है, तीन पार्ट हैं, outer ear, middle ear, inner ear. Outer ear को हम कहते हैं पिन्ना। पिन्ना का काम है साउंड को कलेक्ट करना, जैसा कि मैंने आपको सब बताया। कलेक्ट करते हैं, सराउंडिंग से सारे साउंड को कलेक्ट करते हैं। उसके बाद ये साउंड को भेज देता है ऑडिटरी कैनाल की ओर। मिडल ईयर, मिडल ईयर का काम है जो कि ऑडिटरी कैनाल के एंड पर होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले एक मेम्ब्रेन होती है, झिल्ली पर्दा टाइप, उसको हम ईयर ड्रम कहते हैं। ईयर ड्रम को टिम्फेनिक मेम्ब्रेन भी कहा जाता है। तो ये यहाँ पर होती है टिम्फेनिक मेम्ब्रेन। उसके बाद जो है ये साउंड वेव यहाँ पर मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन क्रिएट कर देती है। इस वाइब्रेशन को थोड़ा बढ़ाने के लिए और इसको सही से फील करने के लिए, यहाँ पे एम्पलीफाई करने के लिए तीन स्मॉल बोन्स होती हैं, जिसमें हैमर, एनविल और स्ट्रेपी, ठीक है। तो ये सारा आंसर इसी तरह से आपको दिया हुआ है, जैसे जैसे मैंने आपको पूरा फंक्शन बताया। आगे फिर इनर ईयर होता है। इनर ईयर में जब वाइब्रेशन पहुँचते हैं, वाइब्रेशन वहाँ पर रीच करते हैं, तो कोकलिया जो है इनर ईयर के पार्ट होता है और यहाँ पे जो है वो इलेक्ट्रिक सिग्नल में, इलेक्ट्रिक इम्पल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। इलेक्ट्रिक इम्पल्स में जब वो कन्वर्ट हो जाते हैं तो वो मैसेज कन्वर्ट हुआ मैसेज ब्रेन को सेंड होता है। किसके द्वारा? ऑडिटरी नर्व्स के द्वारा। ऑडिटरी नर्व्स और ब्रेन के बीच में जो नर्वस टिश्यू है, इस तरह से ब्रेन जो है वो इंटरप्ट करता है, यानी समझता है उसको, साउंड को, किसके थ्रू? इलेक्ट्रिक इम्पल्स के थ्रू। तो ये पूरा प्रोसेस होता है और इस तरह से हम साउंड को सुन पाते हैं, समझ पाते हैं। तो I think ये अब आपको क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर हो गया तो ज़रूर कमेंट में एक बार लिखें क्लियर हो गया, और लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching.